मेरे पीछे ये मुकेश सहनी का रथ है जिससे विकासशील इंसान पार्टी के संरक्षक यात्रा पे निकले हुए हैं। एमएच नंबर महाराष्ट्र की गाड़ी है, महाराष्ट्र रजिस्टर्ड गाड़ी है। आइए आपको गाड़ी दिखाते हैं। ये गाड़ी के अंदर अब हम आ रहे हैं और चूंकि मुकेश सहनी के कार्यकर्ता लाल रंग कैरी करते हैं तो यहाँ लाल रंग से गाड़ी को सजाया गया है। ये ड्राइवर केबिन है जहाँ ड्राइवर इसको ऑपरेट करते हैं, जो वो उसको यहाँ बैठते हैं। अब हम पहले केबिन में आते हैं। ये पहला केबिन है जिस केबिन को बाकायदा मुकेश सहनी ने खुद डिज़ाइन किया है। मुकेश सहनी एक जाने माने डिज़ाइनर भी हैं जो सेट को डिज़ाइन करते हैं। तो अब अंदर आते हैं। ये देखिए, यही वो चेयर है जिस चेयर पे मुकेश सहनी बैठकर इस यात्रा को देखते हैं, अपने लोगों से मिलते हैं। ये चेयर है, शिवाजी महाराज चेयर इस ढंग का इस्तेमाल करते थे, उसी कॉन्सेप्ट को यहाँ पर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की गई है। यहाँ पर बाकायदा सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं गाड़ी में जो बाहर के तमाम गतिविधियों को मॉनिटर करते हैं। साथ ही साथ आपको दिखाऊं जो जनरल सिटिंग एरिया है, उस जनरल सिटिंग एरिया को इस तर्ज पे बनाया गया है। यहाँ पर जो लोग मुकेश सहनी से मिलने आएंगे वो यहाँ बैठेंगे और बैठ करके उनसे बातचीत करेंगे। उसके बाद एक कमरा है जिस कमरे में मुकेश सहनी अगर यात्रा के दौरान थक जाते हैं या कोई मीटिंग करनी होती है तो वो यहाँ आते हैं। और ये कमरा है, ये कमरा यहाँ पर बाकायदा बेड का इंतज़ाम किया गया है। यहाँ पर विंडो का भी इंतज़ाम है। देखिए, ये कहा जा रहा था कि गोल्डन गोल्ड से बनी गाड़ी है, तो ये गोल्ड से बनी गाड़ी नहीं है, गोल्ड कोटिंग है। देखिए, ये जो अभिषेक दिखा पाएंगे कैमरे पर, अभिषेक दिखाइए, ये जो है ये गोल्ड कोटेड है, ये जो है कि गोल्ड कोटेड है। और साथ ही साथ इस रथ के अंदर तमाम वो सुविधाएं हैं जो सुविधा के साथ आदमी लंबी यात्रा कर सकता है। इसके अगर टॉप फ्लोर को दिखाएं तो नक्काशी करके इसका इंतज़ाम किया गया है कि ये जो है किस तरह से सुंदर और खूबसूरत दिखे। क्योंकि यात्रा लंबी हो रही है तो मैं पीछे दिखाना चाहूँगा, मेरे पीछे ये वॉशरूम है, ये वॉशरूम है, ये वॉशरूम में जो दरवाजे हैं इसको भी बाकायदा एक मार्बल से डेकोरेट किया गया है और ये मार्बल लगाया गया है इसके ऊपर। ये वॉशरूम की तस्वीरें हैं, देखिए ये वॉशरूम है बाकायदा गाड़ी में चलता फिरता। यहाँ पर अभिषेक दिखाइए, यहाँ पर बाकायदा सारा इंतजाम है, आप वॉशरूम जा सकते हैं, हाथ धो सकते हैं और तमाम तरह के इंतजाम इसके अंदर हैं। बताया जा रहा था कि गोल्ड से बनी है, लेकिन फिर क्लियर कर रहा हूँ कि गोल्ड प्लेटेड है। और चूंकि मुकेश सहनी एक जाने माने स्टेज डिजाइनर भी हैं तो उनको इनका इल्म है कि किस ढंग से चीज़ों को कम स्पेस में बेहतर बनाया जाए। अब ये देखिए, यहाँ डाइनिंग, यहाँ ड्राइंग का भी इंतज़ाम है। आप अगर यहाँ अपना, अपनी तैयारी करना चाहते हैं, अपने आप को लुक्स पर देखना चाहते हैं, ध्यान देना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ देख सकते हैं।
ठीक ये मिथिला पेंटिंग है, ये मिथिला पेंटिंग लगाई गई है, चूंकि मिथिला इस इलाके की पहचान है, मिथिला पेंटिंग, तो यहाँ मिथिला पेंटिंग लगाई गई है। ये बाकायदा एक, एक स्टैंड है, खान, खाने का स्टैंड है, जिसको इस लॉक से जैसे ही खोला जाएगा तो ये खोलने के साथ ये यूं नीचे आ जाता है और ये नीचे आने के बाद जो है इसको आप एक टेबल की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए कोशिश करता हूँ, देखिए ये जो है ये टेबल की तरह इस्तेमाल हो जाता है। जब कोई यहाँ बैठ के खाना खाना चाहे तो ब-, बा-, बड़े आराम से यहाँ बैठ के खाना खा सकता है। इसका भी यहाँ प्रॉपर इंतजाम किया गया है। ये देखिए ये टेबल का इंतजाम किया गया है और ये टेबल फिर वापस बंद हो जाता है और बंद हो जाने के बाद ये मिथिला पेंटिंग में कन्वर्ट हो जाता है। पूरे, अ, सैनिटाइजेशन का इंतजाम है, पूरे लोगों से कैसे राब्ता करें उसका इंतजाम है। मेरे साथ पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता देवज्योति मौजूद हैं। देवज्योति जी, एक ही सवाल कि अब तो क्लियर हो गया कि ये गोल्ड प्लेटेड है, तो आपको लगता है कि ये इंतजाम जो है इतना लग्जरियस इंतजाम और शोषित के नेता?
देखिए, हमारे नेता जो हैं 18 साल उम्र में बिहार से रोजगार की खोज में वो बम्बई गए। अब बम्बई में रोजगार का संघर्ष किया उन्होंने। 300 रुपया रोज में उन्होंने डिपार्टमेंटल स्टोर में नौकरी किया, फ्रेम बनाने वाले में नौकरी किया, क्योंकि बिहार में जो सबसे बड़ी समस्या है बेरोजगारी। उसके बाद बम्बई में जाके अपना एम्पायर खड़ा किया और अपनी पहचान बनाई। पहचान बनाने के बाद, संघर्ष करने के बाद वो अपना एसेट बनाए, पैसा बनाए। कोई ऐसा नहीं है कि मंत्री रहते हुए बनाए या केंद्र में मंत्री थे या विरासत में उनकी मिली हुई चीज़ उनको मिली है। उसके बाद आके निषाद आरक्षण की आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। और आप देख रहे होंगे कि जिस तरह से
कितने एक, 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 एक सवाल, बस एक सवाल और छोटा जवाब, कितने जिलों में जाएगी ये यात्रा, कितने दिनों की है?
ये 23-27 नवंबर को जो है इसका समापन होने की उम्मीद हम रखते हैं और हो सकता है कि 27 नवंबर के बाद 10 दिन और आगे बढ़े, वो हमारे आदरणीय नेता निर्णय करेंगे इसको आगे कितना बढ़ाना है या क्या करना है।
27 नवंबर।
27 नवंबर।
ये देवज्योति थे, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, बता रहे हैं 27 नवंबर चलेगी। और चलते चलते वो खूबसूरत तस्वीरें फिर से एक बार दिखाता हूं। देखिए ये लाइट का क्या इंतजाम है, ये लाइट भी प्रॉपर उस ढंग से लगाया गया है जैसा आप किसी बड़े ड्राइंग रूम में बैठे हों और आपको ड्राइंग रूम का प्रॉपर फील मिलेगा यहाँ पे। और बाकायदा नक्काशी की गई है, बाकायदा कोशिश की गई है कि इसको बेहतर से बेहतर बनाया जाए। अब हम वापस इस वैन से बाहर निकल रहे हैं, इस रथ से बाहर निकल रहे हैं और ये रहा रथ से बाहर निकलने का रास्ता। जब आप आएंगे तो यहीं से आपको गुजर के जाना पड़ेगा। बाकायदा जो चढ़ने की सीढ़ियां बनाई गई हैं उस पर भी मार्बल लगाया गया है। ये जो सीढ़ियां हैं इस पर भी मार्बल लगाए गए हैं। कुल मिला के कहा जाए तो पूरा इंतजाम मुकेश सहनी ने कर रखा है और अब मुकेश सहनी की पार्टी पूरी तरह से चुनावी रण में उतर गई है। मेरे सहयोगी कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ मैं स्वप्निल, जी मीडिया, मोतिहारी।